तक्रति में बहुत से शरीर है, जानवरों के, पक्षियों के, जलचरों के, परंटु, संसार में सबसे दुडलब, सबसे उत्तम शरीर मानव शरीर है, क्योंकि जो आध्यात्मिक शक्तियां मानव शरीर में हैं, वो किसी दूसर शरीर में नहीं, शरीर में चाथी, रंग, अत्वा रक्त बिन्टा नहीं देखी जाती हर मनुष्य शरीर में आध्यात्मिक और मानसिक शक्ति का पंडार होता है इसलिए हर मानव शरीर को मुक्ति का द्वार कहा जाता है शरीर के मुख्य केंद्रों में नियंतर इस शक्ति का स्पंदन होता रहता है जब तक उस शक्ति को जगा कर अपने वश में न किया जाए तब तक शक्ति का कोई लाफ नहीं वो शक्ति मनुश्य के लिए वैसी ही है जैसे किसी कंज्यूस के घर में भंडार भरे हो और वो भूका बैठा रहे है मन और शहीर में इस शक्ति के साथ ही इंद्रों होती है जो योगा प्यास द्वारा जगाए जा सकते है मैं तुम्हें अपने शहीर के ये साथों चक्र दिखाता हूँ सबसे पहला है भूल अधार चक्र ये शक्ति का भूल निवास स्थार है यहां जिस रूप में ये निवास करती है उसे कुंदलेनी भी कहते है भूल निगल बात और शहायता से इस शक्ति को यहां से जगा कर दूसरे केमर तक पहुंचाया जाता है इसे स्वादिष्टान चक्र कहते हैं इस स्वादिष्टान चक्र को भेद कर जब ये शक्ति आगे बढ़ती है तो तीसरे केंर मनिपुर्चक तक पहुंचती है फिर मनिपुर्चक भेद कर इस शक्ति को चौथे की दिए अनाहत चक्र तक पहुंचाया जाता है वहां से विशुद्चक्र और विशुद्चक्र से ये शक्ति सहस्रार चक्र को जागे चक्ति है श्वेत वर्न और प्रिक्ति के मत में दो पंक्रियों की पीच शित होंदा है उसका वीजमन्त मन्त ओओ जदीज परमशर्विका तुर्पयोग किया जाय जाय या इसमें कोई भूल की जाय तो फिर ये शक्ति बेकाबू हुजा जाता है जिससे साधक आकट चाता है और सावधान करता है यूटक्र हुजा हुजा हिपलता हो इस शक्ति से तीनी का भी नस्कर सकता है बिसकी के अवश्यत है कि गुरूं की आग्या और सहायता के बिना ये अव्यासं ना किया जाहा जाहिए ये शक्ति जाग्रित होती है, तो सब केंद्रों में उच्छा और देज का एक ऐसा वेड होता है, जैसे गंगा का परवाह हो, उसका देज गई सूरियों की तरह प्रकाश्माद होता है, कुंडलिनी जब आगे बढ़ती है, तो सादक को चेथना की अलग अलग पर्तों का अनुभव होता है, यहां तक कि जब वो छटे चक्र का प्रिदन करके सहसरार तक पहुँशती है, तो योगी पूर्ण समाधी में लीन हो जाता है, जैसे प्रकाश ही प्रकाश है, वहां पहुचकर एक अलावकिक आनंद की अनुभूती होती है, जहां मानवी जेतना आदी और अंद की सीमाओं को पार कर जाते हैं, वो परम जेतना परिसीमा है, जहां तीनों काल और समस्त लोग सदैव प्रकाशित रहते हैं, सदैव प्रकाशित रहते हैं, अरे, नार आयोन, नार आयोन, नार आयोन,